मित्रों नमस्कार, हाजिर है आपके साथ मित्रों उत्तर प्रदेश प्रश्नों के साथ। मित्रों आज थोड़ी तबीयत हमारी डाउन है, कफ एंड कोल्ड हुआ है, तो आप आराम से आज बोलेंगे और पढ़ेंगे, तो आप लोग सपोर्ट करिएगा, ठीक। आइए मित्रों प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न नंबर एक है साथियों, उत्तर प्रदेश के जनपद कौशाम्बी का मुख्यालय निम्नलिखित में से कहां पर है? उत्तर प्रदेश का कौशाम्बी जनपद जो है इसका मुख्यालय कहां पर है? तो ऑप्शन ए है खलीलाबाद, ऑप्शन बी है मंझनपुर, ऑप्शन सी है कौशाम्बी, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो कौशाम्बी का मुख्यालय कहां पर है मित्रों? मंझनपुर में है। और खलीलाबाद ये संत कबीर नगर का मुख्यालय है, संत कबीर नगर, कबीर नगर, संत कबीर नगर का मुख्यालय क्या है? खलीलाबाद। और संत कबीर नगर वाले जानते हैं इसको क्या बोलते हैं? खलीलाबाद बोलते हैं जल्दी जल्दी में, ठीक। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा साथियों। अगला प्रश्न है मित्रों, वाराणसी मंडल के अंतर्गत आने वाले जिलों में से कौन सा नहीं है? आने वाले जिलों में से कौन सा नहीं है इसमें? तो ऑप्शन ए है चंदौली, ऑप्शन बी है गाजीपुर, ऑप्शन सी है जौनपुर, ऑप्शन डी है बलिया। तो बलिया वाराणसी मंडल में नहीं आता है, इस प्रश्न का उत्तर यही हो जाएगा। और आता कौन है इसके जगह में? वाराणसी आएगा, ठीक। क्या कि मंडल उसी के नाम पे है तो वो जिला ही नहीं रहेगा तो किस काम का रहेगा। तो इसमें कौन कौन से चार जिले आते हैं वाराणसी मंडल में? चंदौली, गाजीपुर और जौनपुर, ठीक। और बलिया अपने स्टेट का, राज्य का सबसे पूर्वी जिला है, इसको मत भूलिएगा, ठीक। अगला प्रश्न है साथियों, उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े या सबसे बड़ा मंडल निम्न में से कौन सा है? इनमें से कौन सा उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा मंडल है? ऑप्शन ए है कानपुर, ऑप्शन बी है लखनऊ, ऑप्शन सी है मेरठ, ऑप्शन डी है उपर्युक्त सभी। तो ये सभी उत्तर प्रदेश के ये तीनों जो है सबसे बड़े मंडल हैं। और मंडलों की संख्या कितना है उत्तर प्रदेश में? टोटल 18 मंडल है। कितने हैं? टोटल 18 मंडल है। और 18वां मंडल कौन सा है? अलीगढ़ है, अलीगढ़। 18वां मंडल अलीगढ़ है, जिसकी स्थापना 2018 में, 2008 में की गई थी। 2008 में इसे अली अठारह उत्तर प्रदेश के 18वें मंडल के रूप में स्वीकारा गया था, ठीक। अगला प्रश्न है साथियों, संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? उत्तर प्रदेश के किस जनपद में संपूर्णानंद प्रशिक्षण संस्थान स्थित है? तो ऑप्शन ए है मित्रों वाराणसी, ऑप्शन बी है प्रयागराज, ऑप्शन सी है लखनऊ, ऑप्शन डी है गोरखपुर। तो संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान ये लखनऊ में है मित्रों, ठीक। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्रों, आयुर्वेदिक रिसर्च सेंटर उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? आयुर्वेदिक रिसर्च सेंटर उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? तो ऑप्शन ए है मित्रों कुशीनगर, ऑप्शन बी है गोरखपुर, ऑप्शन सी है वाराणसी, ऑप्शन डी है लखनऊ। तो कुशीनगर में अभी क्या बना है? Transgender university, transgender university, यूनिवर्सिटी या विश्वविद्यालय, इसको लिख दीजिए विश्वविद्यालय, ट्रांसजेंडर विश्वविद्यालय। और आयुर्वेदिक रिसर्च सेंटर कहां पर है? ये लखनऊ में है साथियों। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्रों, उत्तर प्रदेश अल्पसंख्यक आयोग का गठन कब हुआ? उत्तर प्रदेश अल्पसंख्यक आयोग का गठन कब हुआ है? तो ऑप्शन ए है 1900, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ बानवे, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ चौरानवे और डी है 1905। तो ये तो बंगाल विभाजन का काल लिखा गया है। किसका लिखा गया है? बंगाल विभाजन, विभाजन। और अल्पसंख्यक उत्तर प्रदेश अल्पसंख्यक आयोग का कब गठन हुआ था? ये उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था साथियों। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्रों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री व देश के प्रधानमंत्री के रूप में इनमें से कौन कार्य कर चुके हैं? इन, इन दोनों में से बताना आपको कि कौन मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं उत्तर प्रदेश के और इसके साथ साथ देश के मुख्य देश के प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। तो ऑप्शन ए है चरण सिंह, मतलब चौधरी चरण सिंह, और ऑप्शन बी है मित्रों वीपी सिंह, और सी है उपर्युक्त दोनों, डी है इनमें से कोई नहीं। तो ये दोनों जो है विश्वनाथ प्रताप सिंह और चौधरी चरण सिंह दोनों उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं और उसके साथ साथ देश के प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। ठीक, अगला प्रश्न है साथियों, खाद्य अनुसंधान एवं मानकीकरण प्रयोगशाला उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? खाद्य अनुसंधान एवं मानकीकरण प्रयोगशाला उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? ऑप्शन ए है मित्रों आगरा, ऑप्शन बी है मथुरा, ऑप्शन सी है गाजियाबाद, ऑप्शन डी है लखनऊ। तो खाद्य अनुसंधान एवं मानकीकरण प्रयोगशाला ये गाजियाबाद में है मित्रों। कहां पर है? गाजियाबाद में। और गाजियाबाद अभी अपने राज्य का पहला नगर निगम बना है जिसने ग्रीन बॉन्ड जारी किया है। क्या जारी किया है? ग्रीन बॉन्ड, ग्रीन बॉन्ड जारी किया है। क्या? गाजियाबाद नगर निगम ग्रीन बॉन्ड जारी किया है। ये जो है ग्रीन बॉन्ड क्यों जारी किया जाता है कि ये ये जो है अपने शहर में सफाई वगैरह अच्छे से करेगा और गंदगी नहीं फैलाएगा, कार्बन इमिशन नहीं होने देगा। ठीक, अगला प्रश्न है मित्रों, राष्ट्रीय कथक संस्थान उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? राष्ट्रीय कथक संस्थान उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो ऑप्शन ए है प्रयागराज, ऑप्शन बी है वाराणसी, ऑप्शन सी है लखनऊ, ऑप्शन डी है सहारनपुर। तो राष्ट्रीय कथक संस्थान मित्रों ये लखनऊ में है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा साथियों।
अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर आर्थिक अपराधों के लिए विशेष न्यायालय स्थित है? उत्तर प्रदेश में किन किन जिलों में या किस जिले में आर्थिक अपराधों के लिए विशेष न्यायालय स्थित है? ऑप्शन ए है मित्रों आगरा, ऑप्शन बी है वाराणसी, ऑप्शन सी है लखनऊ, ऑप्शन डी है उपर्युक्त सभी। तो इन सभी जिलों में आगरा, वाराणसी और लखनऊ में ये आर्थिक अपराधों के लिए विशेष न्यायालय स्थित है। ठीक, अगला प्रश्न है, राज्य स्तरीय वन अनुसंधान उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? राज्य स्तरीय वन अनुसंधान उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? ऑप्शन ए है अयोध्या, ऑप्शन बी है महाराजगंज, ऑप्शन सी है कानपुर, ऑप्शन डी है हरदोई। तो राज्य स्तरीय वन अनुसंधान उत्तर प्रदेश के कानपुर में स्थित है। कहाँ स्थित है मित्रों? कानपुर। कानपुर चमड़ा उद्योग के लिए बहुत ज्यादा प्रचलित है या जाना जाता है। यहीं पर पन, पनकी जल विद्युत संयंत्र भी है। ठीक, तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्रों, एशिया का प्रथम डीएनए बैंक बैंक उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? एशिया का सबसे बड़ा डीएनए बैंक उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? तो ये मित्रों लखनऊ में है। और कहां पे है? ये बायोटेक पार्क में है। बायोटेक पार्क, ठीक, ये बायोटेक पार्क में एशिया का प्रथम डीएनए बैंक स्थित है जो कि लखनऊ में है। अगला प्रश्न है मित्रों, सांडी पक्षी विहार उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? सांडी पक्षी विहार उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? ऑप्शन ए है हरदोई, ऑप्शन बी है कन्नौज, ऑप्शन सी है मैनपुरी, ऑप्शन डी है रायबरेली। तो सांडी पक्षी विहार मित्रों ये हरदोई में है। कहां पर है? हरदोई में है। और मैनपुरी में क्या है? समन पक्षी विहार, समन समन पक्षी विहार, समन पक्षी विहार। और रायबरेली में क्या है? समसपुर पक्षी विहार, समस समसपुर। आपको बताए थे ना ट्रिक, समझदार लोग राय देते हैं। समसपुर पक्षी विहार, समसपुर पक्षी विहार, ठीक। और एक है आ, आपके कन्नौज में, कन्नौज में है लाख बहोसी पक्षी विहार, लाख बहोसी, लाख बहोसी पक्षी विहार, ठीक। तो हरदोई में क्या हो गया? सांडी पक्षी विहार। इसको ऐसे याद कर सकते हैं कि आ, सांडी सांडिल धोई हरदोई, ऐसे एक लाइन में याद कर सकते हैं, संडिल धोई हरदोई। जो लोग सैंडल पहनते हैं वो जानते हैं धोना पड़ता है कि नहीं, ठीक। और कन्नौज में क्या है? लाख बहोसी पक्षी विहार। और मैनपुरी में क्या है? समन पक्षी विहार। और रायबरेली में समसपुर पक्षी विहार, ठीक। तो ये चारों आप याद कर लेंगे।
अगला प्रश्न है साथियों, सर्वाधिक अनुसूचित जाति उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? सर्वाधिक अनुसूचित जाति मतलब एससी कैटेगरी सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो ऑप्शन ए है सोनभद्र, ऑप्शन बी है सीतापुर, ऑप्शन सी है प्रयागराज, ऑप्शन डी है बागपत। तो सर्वाधिक अनुसूचित जात मित्रों ये सीतापुर में है, और सीतापुर में है और दूसरे नंबर पर प्रयागराज में। ये फर्स्ट है और ये सेकंड है, ठीक। और सोनभद्र में एसटी कैटेगरी ज्यादा है, एसटी मतलब अनुसूचित जनजाति, सूचित जनजाति। यहाँ ढेर सारी जनजातियां पाई जाती है ना। अगर कोई भी जनजाति किसी परीक्षा में पूछा जाए तो अगर सोनभद्र आंसर दिया तो समझ लीजिए लगभग आपका सही, अगर आपको ना भी आता हो तो तुक्का लगा के सही कर लिया करिए। यहाँ सबसे ज्यादा पाई जाती। और सबसे कम, सबसे सबसे कम अनुसूचित जात मतलब एससी कहां पर है? बागपत में सबसे कम एससी है और सबसे ज्यादा सीतापुर में है। सबसे ज्यादा अनुसूचित जनजाति सोनभद्र में है, अनुसूचित जाति सबसे ज्यादा सीतापुर में है, दूसरे नंबर पे प्रयागराज में है और प्रदेश में सबसे कम अनुसूचित अनुसूचित जाति बागपत में है। ठीक, ये आपको क्लियर हो गया उम्मीद करते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा उत्तर प्रदेश के किस जनपद को कहा जाता है? राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा उत्तर प्रदेश के किस जनपद को कहा जाता है? तो ये कानपुर को कहा जाता है। ठीक, किसे कहा जाता है? कानपुर को। और झांसी को क्या कहते हैं? East west north south corridor. ठीक, क्या कहते हैं? ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ कॉरिडोर। ठीक, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम गलियारा इसे बोलते हैं झांसी को, यहीं आके कट करते हैं सब। ठीक, तो राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा कानपुर को कहा जाता है और east west north south corridor किसे कहते हैं? झांसी को कहते हैं। तो ठीक है मित्रों, प्रश्न हमारे इतने ही रहते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और साथ बनाए रखने के लिए मित्रों बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।